Mohammad Shahabuddin साहब जो है वो मुसलमानों की पहचान है, मुसलमानों की शान है, और उनके साथ जो हुआ है, क्या Lalu Yadav जी का ऑपरेशन इलाज जेल में रहते हुए किसी वीआईपी अस्पताल में हो सकता था? शहाबुद्दीन साहब का इलाज किसी सड़े हुए अस्पताल में होना चाहिए था क्या? MY समीकरण के आधार पे ही राजद सत्ता में आती रही और राजद अपने आप को बहुत बड़ी पार्टी जो बताती है या मानती है, या राजद का जनाधार MY समीकरण के आधार पे ही था। मगर आज MY समीकरण में एम का भी शोषण हुआ, वाई का भी शोषण हुआ। Pappu Yadav पूरे लोगों के बीच बीच में जाकर काम कर रहे हैं, ऐसी परिस्थिति महामारी में काम कर, मगर चुनाव में वोट क्यों नहीं मिला? चुनाव में वोट नहीं मिला क्योंकि चुनाव में का जो समीकरण है वो जनता को मजबूर कर दिया गया है कि आप अपने जात के नाम पे वोट करें, धर्म के नाम पे वोट करें। और ये धर्म और जात के नाम पे आप बहुत अच्छा एक उदाहरण अभी सामने आया है कि राजद ने किस प्रकार से मुसलमानों का अपने राजनीति के लिए शोषण किया है। आज उसका जीवित उदाहरण है Mohammad Shahabuddin. शहाबुद्दीन साहब,
जन अधिकार पार्टी का कार्यालय उत्तरी मंदिरी में हम लोग हैं। हमारे साथ है जन अधिकार पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता Shahan Parwez हैं, उनसे हम बात करेंगे। ये बताइए कि सर, जिस प्रकार से जो मामला चल रहा है फिलहाल अभी शहाबुद्दीन को लेकर, जो उपेक्षा की बात की गई, आप उसको कैसे देखते हैं?
देखिए, शहाबुद्दीन साहब अपना पूरा जीवन निस्वार्थ रूप से राजद परिवार को सौंप दी और उन्होंने कभी राजद परिवार के बारे में कभी कोई कटाक्ष नहीं किया। मगर आज सवाल ये है कि क्या उनके मैयत में दिल्ली में मौजूद नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav और उनके परिवार के लोग क्या उनकी मैयत में शामिल नहीं हो सकते थे? ये आज एक सवाल है। आज Bihar का एक तबका के मन में ये सवाल ज़रूर है कि जिस प्रकार से शहाबुद्दीन साहब की राजद परिवार ने उपेक्षा की है, उसका जवाब उनको देना पड़ेगा और जनता उनसे ये सवाल पूछेगी।
एक चीज़ अभी चल रहा है सोशल मीडिया पे, बहुत सारे लोग अपना अपना जो है इस्तीफा दे रहे हैं आरजेडी के जो सदस्य हैं। और एक एक चीज़ और चल रहा है कि जो Lalu Yadav का जो सोशल इंजीनियरिंग था MY, वो कहीं ना कहीं जो है टूटता नजर आ रहा है।
बिल्कुल, जो MY समीकरण MY समीकरण के आधार पे ही राजद सत्ता में आती रही और राजद अपने आप को बहुत बड़ी पार्टी जो बताती है या मानती है, या राजद का जनाधार MY समीकरण के आधार पे ही था। मगर आज MY समीकरण में एम का भी शोषण हुआ, वाई का भी शोषण हुआ। सिर्फ और सिर्फ राजद परिवार एक परिवार की पार्टी रह गई है। अगर Lalu Yadav के बाद राजद में किसी का कल्याण हुआ है तो वो Tejashwi Yadav है, वो Tej Pratap Yadav है, वो Misa Bharti है, ना कि वो शहाबुद्दीन है, ना कि वो और भी बड़े-बड़े नेता जिनका शोषण किया गया है जात के नाम पे, धर्म के।
कैसे कैसे मुसलमानों को उपेक्षा की, कैसे यादवों को उपेक्षा की, बताइए, उसको आप परिभाषित कीजिए। आपके जो नेता हैं Pappu Yadav जन अधिकार पार्टी के, अभी तो खूब घूमते हैं, मदद भी करते हैं, लेकिन चुनाव में उनको कहाँ वोट मिलता है?
देखिए, चुनाव में वोट मिलना ही एकमात्र मुद्दा राजनीति का नहीं होना चाहिए, ये मेरा ऐसा मानना है।
आज मेरे नेता, हमारे नेता माननीय Pappu Yadav जी जन सेवा की भावना रखते हैं और लोगों की सेवा कर रहे हैं और उसके बाद जनता तय कर लेगी। चुनाव Bihar के अंदर जातीय आधार पे लड़ा जाता है और जब तक ये जातीय समीकरण और जातीय आधार और धार्मिक समीकरण और धार्मिक आधार चुनाव से बाहर नहीं निकाला जाएगा, चुनाव विकास के नाम पे नहीं होगी। आज आपने सवाल पूछा कि हम Pappu Yadav पूरे लोगों के बीच बीच में जाकर काम कर रहे हैं, ऐसी परिस्थिति महामारी में काम कर, मगर चुनाव में वोट क्यों नहीं मिला? चुनाव में वोट नहीं मिला क्योंकि चुनाव में का जो समीकरण है वो जनता को मजबूर कर दिया गया है कि आप अपने जात के नाम पे वोट करें, धर्म के नाम पे वोट करें। और ये धर्म और जात के नाम पे आप बहुत अच्छा एक उदाहरण अभी सामने आया है कि राजद ने किस प्रकार से मुसलमानों का अपने राजनीति के लिए शोषण किया है। आज उसका जीवित उदाहरण है Mohammad Shahabuddin. शहाबुद्दीन साहब के साथ जो हुआ है और जो सौतेला व्यवहार उसने दिखाया है राजद परिवार ने, इस बात का जवाब मुसलमानों को देना पड़ेगा राजद परिवार को।
आपके जो नेता हैं उन्होंने मांग की है कि जो शहाबुद्दीन की जो पत्नी है Hena Shahab, उनको राज्यसभा भेजने के लिए, साथ में उनके बेटे को एमएलसी बनाने के लिए, उस चीज़ को आप कैसे देखते हैं? अगर आपसे अगर पूछा जाए कि Pappu Yadav की पार्टी में कितने मुसलमान नेता हैं, ये बताइए।
देखिए, <clears throat> अगर नेताजी ने ये मांग किया है, Pappu Yadav जी ने ये मांग किया है कि उनको राज्यसभा भेजना चाहिए, उनके बेटा को टिकट देना चाहिए, ये बहुत छोटी सी बात है, इससे भी कहीं बड़ी बात होनी चाहिए। शहाबुद्दीन मुसलमानों के पहचान है, मुसलमानों की शान है। Bihar के अंदर कम से कम Mohammad Shahabuddin साहब जो है वो मुसलमानों की पहचान है, मुसलमानों की शान है। और उनके साथ जो हुआ है, क्या Lalu Yadav जी का ऑपरेशन इलाज जेल में रहते हुए किसी वीआईपी अस्पताल में हो सकता था? शहाबुद्दीन साहब का इलाज किसी सड़े हुए अस्पताल में होना चाहिए था क्या? ये सवाल आज होगा लोगों के मन में और ये सवाल है आज लोगों के मन में। उनका परिवार दिल्ली में रहते हुए आप कानूनी दांव-पेच में नहीं शामिल हो सकते थे, आप नहीं हुए शामिल कानूनी दांव-पेच में। आपने बहुत बोला कि हमने कर लिया है, मगर आप जनाजा के अंदर तो शामिल हो सकते थे।
अच्छा, एक चीज़ ये बताइए कि क्या मुसलमानों का झुकाव असदुद्दीन ओवैसी के साथ हो रहा है? Bihar के मुसलमानों का झुकाव एआईएमआईएम के साथ हो रहा है?
देखिए, ए I am M पे हम लोग प्रतिक्रिया नहीं देना चाहते हैं क्योंकि वो एक अलग विचारधारा है। जिस विचारधारा को भाजपा प्रमोट करती है, एक हार्डकोर हिंदुत्व या हार्डकोर इस्लाम का कोई विचारधारा नहीं होता है। आप डेवलपमेंट की बात कीजिए ना, कहाँ करते हैं डेवलपमेंट की बात? आप मुसलमान हैं इसलिए मुसलमान को वोट दे दें, आप दलित हैं इसलिए दलित को वोट दे दें। जातीय आधार को राजनीति से निकालिए, धार्मिक आधार को राजनीति से निकालिए। आज देखिए ना, हम लोग जैसे जनाधिकार के लोग, हमारे नेता माननीय Pappu Yadav जी आज जिस प्रकार से लोगों के बीच में है, हमने खाना बांटा, अभी हम खाना बांट के आ रहे हैं हॉस्पिटल से, तो कौन जात का लोग खाना लेके गया हमको नहीं पता, कौन धर्म का लोगों को खाना मिला वो हमको नहीं पता। तो विकास की बात ऐसी होनी चाहिए और राजनीतिक पार्टी का मुद्दा विकास होना चाहिए, काम होना चाहिए।
दा, दाल गलेगा असदुद्दीन ओवैसी का Bihar में?
बिल्कुल नहीं गलेगा। Bihar की जनता बहुत परिपूर्ण है, बहुत पर, वो बहुत समझती है चीज़ों को।
मुसलमान तो उसको शेर मान रहे हैं।
ऐसा नहीं है, कहीं पे ऐसा नहीं है। अगर ऐसा होता तो फिर Bihar चुनाव में तो बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस होना चाहिए था उनका, बंगाल के चुनाव में बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस होना चाहिए था उनका।
Bihar के चुनाव में तो अच्छा परफॉर्मेंस किए ही, पाँच सीट लाना बड़ी बात है ना।
चार सीट का, चार सीट, पाँच सीट देखिए,
आपके पार्टी का तो एक भी सीट नहीं आया।
<clears throat> चार सीट पाँच सीट लाना ये कोई बड़ी बात नहीं है, ये समीकरण है। समीकरण मतलब एक झटका है। आप वहीं पे लड़ेंगे और आप किसी को ये बोल के आज Bihar के अंदर जो चुनाव हुआ और जो बंगाल के अंदर और देश के अंदर जो चुनाव हो रहा है, अगर आज इलेक्शन कमीशन बहुत सख्त होता तो इन पार्टी का रजिस्ट्रेशन रद्द हो जाता, क्योंकि एक क्लियर संविधान के अंदर ये बात को लिखा गया है कि किसी भी चुनाव में जात और धर्म के नाम पे वोट नहीं मांग सकते, जो ये पार्टियां खुलेआम कर रही है। और जितना असदुद्दीन ओवैसी साहब मुसलमानों की हित की बात करेंगे उतना बीजेपी को फ़ायदा होगा, और जहाँ जहाँ ये गए हैं वहाँ वहाँ इन्होंने बीजेपी को फ़ायदा किया है।
यानी यानी आपका कहना है कि अगर मुसलमान ओवैसी के साथ जाते हैं तो हिंदू जो है बीजेपी के साथ जाएंगे और टोटल कम्युनल
वो हो वही रहा है, हो वही रहा है और बीजेपी भी वही चाहती है। और A I am I Asaduddin Owaisi साहब उसका बी टीम है, सिक्का का दूसरा पहलू है। ताली दोनों हाथों से लगती है। आप केवल हिंदू को कॉम्युनल कीजिएगा तो नहीं होगा ना, आप मुसलमानों को भी कॉम्युनल कीजिएगा। और जब हिंदू मुसलमान दोनों कॉम्युनल हो जाएगा, देश के अंदर से डेवलपमेंट की बात खत्म हो जाएगी। आज इस महामारी में लोगों को समझ में आ रहा है कि ये जो भाजपा की सरकार है ना, ये डेवलपमेंट के नाम पे नहीं है, ये राम मंदिर के नाम पे आई। आज लोगों को मंदिर जाने जाने की जरूरत पड़ रही है या मस्जिद जाने की जरूरत पड़ रही है, अस्पताल जाने की जरूरत पड़ रही है। आज लोगों को दवाई नहीं मिल रहा है, बेड नहीं मिल रहा, ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है। आज आप इस बात को समझिए कि लोग जो मर रहे हैं वो बीमारी से कम मर रहे हैं, वो लापरवाही से मर रहे हैं। तो लापरवाही से मरने वाले लोगों की जिम्मेदारी कौन लेगा? ये सरकार को तय करना चाहिए था। मगर जनता से अपेक्षा ये करते हैं, जनता <clears throat> सर्वशक्तिमान है, जनता से अपेक्षा करते हैं कि जातीय धर्म और धार्मिक विचारधारा को राजनीति से बाहर निकालिए और जो लोग काम कर रहा है, जो लोग जनता की सेवा करना चाहता है, जिसके अंदर जन सेवा का भावना है, उसको सामने लाइए और उसको वोट दीजिए।
तो जन अधिकार पार्टी के प्रवक्ता Shahan Parwez हैं। साफ तौर से इन्होंने हर मुद्दे पे जो है बेबाकी से जवाब दिया। वीडियो कैसा लगा हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए। चलते हैं, जय हिंद, जय भारत।